Hello students, I hope you are having a good time at your home. आज मैं आप लोगों के साथ स्टार्ट करने वाला हूँ 11th class का एक नया टॉपिक, और वो नया टॉपिक क्या है? Modulus function. जैसे ही बच्चा 10th class से 11th class में आता है, उसका सामना बहुत तरह तरह के फंक्शन से होता है, जैसे लॉग फंक्शन, एक्सपोनेंट फंक्शन। तो उसी ही कैटेगरी में एक फंक्शन है क्या? Modulus function. तो आज हम इस Modulus Function की गुत्थी को सॉल्व करेंगे कि भाई Modulus Function होता क्या है, इससे हम क्या-क्या सीख सकते हैं, क्या-क्या बातें इसमें हैं, इसकी इक्वेशन को हम कैसे सॉल्व करते हैं, इसकी इनइक्वलिटी को सॉल्व हम कैसे करते हैं, इसका ग्राफ कैसे बनाते हैं। तो हमारा आज का टॉपिक है क्या? Modulus Function. तो Modulus Function जैसे आप बार-बार देखोगे मॉड ऑफ एक्स, ये बार-बार आप क्या देखोगे? मॉड ऑफ एक्स। तो मॉड ऑफ एक्स को लिखने का तरीका क्या है? मॉड ऑफ एक्स। तो what this mod of x represent, कि मॉड ऑफ एक्स आखिर क्या रिप्रेजेंट करता है? Mod of x this gives the absolute value of x, this gives the absolute value of x, मतलब ये एक्स की एब्सोल्यूट या एक्स का मैग्नीट्यूड ये हमें बताता है। इसका मतलब ये हमेशा कैसा होता है? नॉन नेगेटिव। ये हमेशा कैसा होता है? Non negative. Mod x हमेशा एब्सोल्यूट वैल्यू ऑफ एक्स देता है, इसलिए इसे एब्सोल्यूट वैल्यू फंक्शन भी बोलते हैं। क्या समझे कि इसलिए इसे हम क्या बोलते हैं? Absolute value function. तो mod of x, what is mean by absolute value? जैसे मैं पूछता हूं what is mod of 3, तो मॉड ऑफ 3 is 3। भाई 3 की एब्सोल्यूट वैल्यू क्या होगी? 3। अगर मैं पूछता हूं what is mod of minus five, कि मॉड ऑफ माइनस फाइव क्या है? Mod of minus five is also 5। Minus five का मैग्नीट्यूड कितना है? भाई minus five is the minus is a sign, लेकिन उसका मैग्नीट्यूड कितना है? 5। तो mod of minus five five है, मॉड ऑफ थ्री थ्री है। अब मैं बात करता हूं किसकी? मॉड एक्स की। किसकी बात करते हैं? मॉड एक्स की। तो भाई ये जो मॉड एक्स है, इस मॉड एक्स को ओपन कैसे करते हैं? यहाँ पे सबसे मॉड में सबसे बड़ी चीज यही है कि भाई मॉड को ओपन कैसे करते हैं। मॉड को ओपन करने का मतलब मॉड हटाते कैसे हैं। मॉड को ओपन करने का मतलब क्या है? मॉड हम आखिर हटाते कैसे हैं। मॉड हटाने का सिंपल सा तरीका है कि भाई मॉड का आउटपुट हमेशा पॉजिटिव आता है। भाई हमने देखा कि मॉड ऑफ 3 भी कितना है? 3, और मॉड ऑफ माइनस थ्री भी कितना है? माइनस फाइव भी कितना है? 5। तो मॉड का हमेशा आउटपुट पॉजिटिव आता है। तो अगर मॉड के अंदर की कहानी पॉजिटिव है तो मॉड ऐसे ही खुल जाता है।
अगर मोड के अंदर की कहानी पॉजिटिव है तो मोड ऐसे ही खुल जाता है। इसका मतलब मॉड एक्स एक्स होता अगर x कैसा होता, पॉजिटिव होता, x greater than equal to zero. Equal to zero भी कर दूं अगर मैं तो मॉड ऑफ जीरो क्या होगा, जीरो। मॉड ऑफ जीरो कितना होगा, जीरो। तो मॉड x अगर x पॉजिटिव है, मॉड के अंदर की चीज अगर पॉजिटिव है तो मॉड ऐसे ही हट जाएगा। तो mod x is x when x is greater than equal to zero. जब x जीरो के बराबर या जीरो से बड़ा है तो ये हमेशा कैसा होगा, x। और अगर ये चीज नेगेटिव है, मान लो x नेगेटिव है, कि x कैसा है, नेगेटिव, x नेगेटिव था, जैसे मान लो ये माइनस फाइव नेगेटिव था, माइनस फाइव को पॉजिटिव बनाने के लिए आप क्या कर रहे हो, माइनस वन से मल्टीप्लाई कर रहे हो। भाई आप इसी तरह यही तो लिख रहे हो, mod of minus five is equal to minus of minus five and minus of minus five is plus five. भाई यही तो लिख रहे हैं हम इसमें। तो मॉड एक्स एक्स होगा अगर एक्स के अंदर की चीज कैसी है, पॉजिटिव, और एक्स नेगेटिव है तो ये क्या होगा, माइनस एक्स। अब आप ये मत सोचना कि sir mod x minus x, अभी तो आप नेगेटिव मना कर रहे थे और अब आपने वापस नेगेटिव लिख दिया। अरे भाई एक्स नेगेटिव है तो माइनस एक्स कैसा होगा, पॉजिटिव होगा। तो मॉड एक्स एक्स होता है अगर एक्स पॉजिटिव होता है, और मॉड एक्स माइनस एक्स होता है और अगर एक्स नेगेटिव होता है। तो इस ब्रह्म ज्ञान को अपने दिमाग में बैठा लो कि भाई मॉड के अंदर की चीज पॉजिटिव तो मॉड ऐसे हट जाएगा, ठीक, और मॉड के अंदर की चीज नेगेटिव तो मॉड माइनस के साथ खुलेगा। क्या बैठा लो, मॉड के अंदर की चीज पॉजिटिव तो मॉड ऐसे ही हट जाएगा, मॉड के अंदर की चीज नेगेटिव तो मॉड कैसे खुलेगा, माइनस साइन के साथ। तो मॉड को हटा लिया तो ये सिर्फ एल्जेब्रिक फंक्शन हो गया, मॉड हट गया, सारे दुख दूर हो गए हमारे। सही बात भाई, मॉड ही तो दुख था एक। अगर हम नया सोचें तो नया क्या था, मॉड, तो मॉड हट गया तो सारे दुख दूर हो गए। तो mod x is x if x is greater than equal to zero, और mod x is minus x if x is less than equal to zero. अब यहाँ पे बच्चे कुछ परेशान होते हैं, सर इक्वल टू जीरो यहाँ क्यों लगाया, यहाँ क्यों नहीं लगाया? अरे कहीं भी लगा लो, यहाँ लगा लो तब भी जीरो आएगा, यहाँ लगा लो तब भी जीरो आएगा, सही, कहीं भी लगा लो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। जैसे मैं और कोई एग्जाम्पल देखता हूँ, मान लो ये है मॉड एक्स माइनस वन, क्या है, मॉड एक्स माइनस वन। अब मॉड एक्स माइनस वन हमें ओपन करना है, how can we open this mod. अब एक्स माइनस वन पॉजिटिव कब होगा, मतलब एक्स माइनस वन जीरो से बड़ा कब होगा, जब एक्स वन से बड़ा होगा। तो एक्स जब वन से बड़ा होगा तो ये चीज कैसी होगी, पॉजिटिव, तो ये मॉड ऐसे खुल जाएगा एक्स माइनस वन। सही बात भाई, एक्स अगर वन से बड़ा कुछ भी रखोगे तो ये कैसा होगा, पॉजिटिव, तो मॉड ऐसे खुल जाएगा एक्स माइनस वन। एक्स अगर वन से छोटा हुआ x अगर वन से छोटा हुआ तो ये मोड के अंदर की चीज कैसी है? नेगेटिव। मोड के अंदर की चीज कैसी है? नेगेटिव। तो मोड कैसे खुलना चाहिए? माइनस के साथ, minus of x minus one. तो mod of x minus one is x minus one if x is positive, minus of x minus one if x is negative. जैसे मान लो कोई और मोड लेते हैं, मान लो ये है मॉड थ्री एक्स प्लस वन, ये है मान लो मॉड थ्री एक्स प्लस वन। अब थ्री एक्स प्लस वन, ये सोचो जीरो कहाँ पर है पहले, भाई three x plus one zero है, x is equal to minus one by three पे। भाई three x plus one zero कहाँ पर है, x is equal to minus one by three पे। एक्स अगर माइनस वन बाई थ्री से बड़ा है, ठीक, तो ये चीज कैसी होगी? Positive. Minus one by three से बड़ा कोई नंबर लेके देख लो, माइनस वन बाई थ्री से बड़ा जैसे जीरो लेके देख लिया तो जीरो पे कितना है? वन, तो पॉजिटिव है। तो माइनस वन बाई थ्री से बड़े पे ये कैसा है? एक्स अगर माइनस वन बाई थ्री से बड़ा है तो ये कैसा है? पॉजिटिव। तो हम इसे थ्री एक्स प्लस वन लिख सकते थे, सही बात। और x अगर माइनस वन बाई थ्री से छोटा होता, x अगर माइनस वन बाई थ्री से छोटा होता तो हम इसे क्या लिखते? Minus of three x plus one. इसे हम क्या लिखते हैं? Minus of three x plus one. जैसे मान लो सपोज करो हमारे पास एक और मैं इसी तरह जोड़ता हूं five minus x, five minus x. अब फाइव माइनस एक्स जो है ये जीरो कब है? फाइव पे। भाई सबसे पहले ढूंढो कि वो जीरो कब है, तो जीरो कब है? फाइव पे। तो x अगर फाइव से बड़ा है या x अगर फाइव से छोटा है, दो केस बना लो तुरंत कि x फाइव के बराबर या फाइव से बड़ा है और x फाइव से अगर छोटा है। X फाइव के बड़ा है तो ये चीज कैसी होगी? नेगेटिव। X फाइव से बड़ा है, पाँच में से पाँच से बड़ा घटाओगे तो कैसा आएगा? नेगेटिव। तो ये चीज नेगेटिव है, अंदर मोड के अंदर वाली चीज नेगेटिव है। तो मोड कैसे खुलेगा? माइनस साइन के साथ, minus of five minus x. और x अगर फाइव से छोटा है तो ये चीज कैसी है? पॉजिटिव। तो मोड कैसे खुलेगा? फाइव माइनस एक्स। सीधे हमने उसे लिख लिया। तो यह है मोड हम आखिर कैसे ओपन कर रहे हैं कि भाई मोड ओपन करने के हमारे पास क्या तरीके हैं। जैसे और एग्जाम्पल देखते हैं, इन एग्जाम्पल से दिमाग में नहीं बैठेगा, थोड़ा और थोड़ा और मान लो जैसे ये है x square minus three x plus two. अब x square minus three x plus two, चलो मैं इधर स्पेस बना लेता हूं फिर लिखता हूं इसे, ठीक।
मान लो मेरे पास है mod of x square minus three x plus two, ठीक बात। अब मैंने यहाँ पे मोड के अंदर क्वाड्रेटिक ले ली। अब क्वाड्रेटिक ले ली, कोई बात नहीं, घबराने वाली कोई बात नहीं है। घबराने वाली क्यों बात नहीं है, इससे मैं लिख सकता हूँ x minus one x minus two, ठीक बात, x minus one x minus two. अब x minus one into x minus two ये कब पॉजिटिव होगा, मतलब जीरो से बड़ा होगा, और कब जीरो से छोटा होगा, ये हमें देखना है। तो इसको देखने के लिए हम वेवी कर्व, मैंने एक वेवी कर्व के ऊपर वीडियो बना रखा है, जिन बच्चों ने ना देखा हो वो देख लें जरूर। पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव, ठीक बात। तो ये पॉजिटिव कब है, टू से बड़े पर या वन से छोटे पर। तो इस मोड को खोलने के लिए हमने केस बनाया कि x to से बड़ा या x one से छोटा, x to से बड़ा या x one से छोटा, टू से बड़ा लें या वन से छोटा लें, मोड के अंदर की चीज कैसी है, पॉजिटिव। तो मोड ऐसे खुल जाएगा फटाफट, x square minus three x plus two. और x अगर वन से टू के बीच में हुआ, ठीक, इक्वलिटी कहीं भी लगा सकते हैं, इक्वलिटी पे कोई फर्क नहीं पड़ रहा, ठीक। तो x अगर वन से टू के बीच में हुआ तो मोड कैसे खुलेगा, माइनस साइन के साथ, कि minus of x square minus three x plus two. ये हमारे पास क्या हो गया, मोड ओपन हो गया क्वाड्रेटिक का। बात समझ में आई या नहीं आई बच्चों, आ गई ना। चलिए इसके बाद मान लो चलो और कुछ होता, मान लो जैसे ये होता e की power x minus one, suppose करो <laughs> e की पावर x माइनस वन का मोड। अब e की पावर x माइनस वन का मोड होता, ये जीरो कब है, x is equal to zero पर। भाई x is equal to zero पे e की power zero one, one minus one कितना हो गया, जीरो। तो x is equal to zero पर ये जीरो है। तो एक केस बनेगा x जीरो से बड़ा, एक केस बनेगा x जीरो से छोटा। सही बात। X जीरो से बड़े पर ये चीज कैसी है, पॉजिटिव। भाई जीरो से बड़े पे वन से बड़ा है, वन से बड़े में से वन घटाएंगे तो वो कैसा होगा, पॉजिटिव। तो ये है e की पावर x माइनस वन, ठीक। X जीरो से छोटे पे ये वन से छोटा है, तो मोड के अंदर की चीज कैसी हो गई, नेगेटिव। तो मोड कैसे खुलेगा, माइनस ऑफ e की पावर x माइनस वन। सही बात। ये मोड खोलना आया हमें। चलो ये तो एक एक मोड की बात थी, ये किस किस मोड की बात थी, एक एक मोड की। मान लो हमें दो दो मोड दे रखे हैं, मान लो ये है x minus one plus mod x minus four, let say. अब इस एक्सप्रेशन को हमें मोड से फ्री करना है, मोड से आज़ाद करा देना है इसे हमें, ठीक, कि भाई कहीं भी मोड ना बचे हमारे पास। अब कहीं भी मोड ना बचे हमारे पास, तो इस फंक्शन को या इस एक्सप्रेशन को हम कैसे करा सकते हैं भाई, अब देखो यहाँ पे पहला मोड कहाँ पे जीरो हो रहा है, वन पे, ठीक। ये मोड कहाँ पे जीरो हो रहा है, फोर पे। तो इंटरवल्स बनाएंगे हम यार, ठीक है। ये एक फोर हो गया, एक वन हो गया, एक इंटरवल हो गया फोर से बड़ा, एक इंटरवल हो गया वन से फोर, और एक इंटरवल हो गया माइनस इन्फिनिटी से वन। ये तीन इंटरवल में मैंने बांट लिया, सही। अब तीन इंटरवल में बांट लिया तो पहला इंटरवल है एक्स फोर से बड़ा। ये बहुत काम का है बच्चों, ध्यान से सीखना इसे, ये बहुत काम की चीज़ है कि दो मोड को कैसे ओपन, इसी से ही हम चीज़ों को आगे बढ़ाएंगे। तो mod x minus one plus mod x minus four, इसे मोड से आज़ाद करा देना है, है ना। क्या करा देना है, आज़ाद। तो मोड को आज़ाद कराने के लिए जैसे भारत आज़ाद हुआ था वैसे ही इसे मोड से आज़ाद करा देंगे। हम अंग्रेजों से आज़ाद हुए थे, ये मोड से आज़ाद होगा, है ना। तो यहाँ पे इसे मोड से फ्री, मोड फ्री कैसे कर दिया जाए, तो मोड फ्री करने के लिए एक इंटरवल लिया एक्स फोर से बड़ा, एक्स फोर से बड़ा तो ये कैसा पॉजिटिव, ये भी कैसा पॉजिटिव, दोनों ही पॉजिटिव से खुले। तो x minus one plus x minus four कितना आ गया, टू एक्स माइनस फाइव, कितना आ गया, टू एक्स माइनस फाइव। तो टू एक्स माइनस फाइव आ गया जब x अपना फोर से बड़ा है, ठीक बात। भी मैंने ये इस तरह लिख दिया टू एक्स माइनस फाइव जब x अपना फोर से बड़ा है, ठीक। x अपना फोर से छोटा है और वन से बड़ा है। इक्वलिटी के ऊपर ज़्यादा फोकस मत करो, इक्वलिटी कहीं भी लगा सकते हैं। वैसे मैं जब भी लेस देन वाले पे लगाता हूँ ना, छोटी लिमिट पे लगाता हूँ, ठीक है। अब x one से अगर फोर के बीच में है, कहीं भी लगा सकते हैं, बस लगा जरूर देना एक जगह, ऐसा ना हो कि वो बेचारा कहीं भी लगा सकते हैं के चक्कर में रह ही जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए बस, ठीक। अब x one से फोर के बीच में वन से बड़ा तो ये चीज़ कैसी है, पॉजिटिव, तो ये तो ऐसे ही खुल गया बेचारा। वन से छोटा तो ये चीज़ कैसी, फोर से छोटा तो ये चीज़ कैसी है, नेगेटिव। ये कैसे खुला, माइनस एक्स प्लस फोर, तो ये इससे कटा तो कितना आ गया, थ्री। तो वन से फोर के बीच में थ्री, सही बात। और x अगर वन से छोटा, x अगर वन से छोटा, x अगर वन से छोटा तो ये चीज़ कैसी, नेगेटिव, ये भी चीज़ कैसी, नेगेटिव, भाई ये भी चीज़ कैसी, नेगेटिव, ये भी चीज़ कैसी, नेगेटिव, दोनों चीज़ नेगेटिव। तो मोड ऐसी खोल दिया, मोड ऐसी खुला तो ये होगा माइनस एक्स प्लस वन, ये होगा माइनस एक्स प्लस फोर, तो minus two x plus five, कितना हो गया, minus two x plus five. तो टू एक्स माइनस फाइव जब एक्स फोर से बड़ा है, थ्री जब एक्स वन से फोर के बीच में है, minus two x plus five जब एक्स वन से छोटा है। तो ये हमारे पास क्या है, मोड को ओपन करना, कि भाई मोड को ओपन हम कैसे करते हैं। जैसे चलो एक मोड और खोलने में कहता हूं मैं, जैसे mod two x square plus five है, इसको ओपन करना है। हम्म, अब two x square plus five, हमें इसको ओपन करना था कि इसको कैसे ओपन किया जाए। अब इसको ओपन करने के लिए कभी जीरो है क्या? ये तो कभी जीरो ही नहीं है यार। भाई two x square plus five हमेशा कैसा है? पॉजिटिव। अब हमेशा पॉजिटिव है तो मोड ऐसे ही हट जाएगा, मोड को लगाने की जरूरत ही नहीं है। हम इसको क्या लिख सकते हैं? Two x square plus five for x belongs to R, कि भाई मोड हमारे पास ऐसे ही खुल गया। ठीक बात। चलिए जैसे मान लो एक क्वेश्चन और करते हैं, जैसे थोड़ा सा इसमें मान लो जैसे ये है mod x square plus x plus two. अब क्वाड्रेटिक दे रखी है, भाई क्या दे रखी है? Quadratic, x square plus x plus two. लेकिन दुर्भाग्य की बात यह है इसके फैक्टर नहीं हो रहे हैं, और इसके रूट्स अगर निकालोगे इस क्वाड्रेटिक फॉर्मूले से तो वो इमेजिनरी रूट्स आ रहे हैं। ठीक, तो इमेजिनरी रूट्स आने का मतलब क्या होता है? अगर coefficient of x square positive है और इमेजिनरी रूट है, इसका मतलब वो एक्सप्रेशन हमेशा ही पॉजिटिव है, वो एक्सप्रेशन हमेशा ही पॉजिटिव है। क्यों? आप ये सोचो, इसको मैं क्या लिख सकता हूं? X plus one by two का होल स्क्वायर, ठीक, plus two minus one by four, two minus one by four कितना होगा? सेवन बाई फोर। तो x plus one by two का whole square plus seven by four लिख सकता हूं मैं इसे। अब x plus one by two का होल स्क्वायर देखो, खोल के देख लो चाहे तो आप, भरोसा ना हो तो, x square plus two a b plus one by four plus seven by four, two आ जाएगा, है ना। तो x plus one by two का whole square plus seven by four, ये जो होल स्क्वायर है ये तो किसी भी x के लिए पॉजिटिव है, नॉन नेगेटिव है, मतलब जीरो तो होगा। चलो अब सेवन बाई फोर और जोड़ दिया, सेवन बाई फोर और जोड़ दिया तो वो हमेशा कैसा हो गया? पॉजिटिव। भाई वो कैसा हो गया? पॉजिटिव। तो ये हमेशा पॉजिटिव है, तो इसे हम मोड को ऐसे ही खोल देंगे, x square plus x plus two for x belongs to R. ठीक, चलो एक और करते हैं। जैसे मान लो ये है mod of sine square x minus three plus mod of cos square x minus five, find the value of this, इसकी वैल्यू कितनी है। ठीक बात। अब आप कहोगे सर साइन और कोस भी ले आए यार, आप तो बड़ा परेशान करते हो यार। Sine square x minus three cos square x minus five, इसकी वैल्यू बतानी है। अब साइन स्क्वायर एक्स की मैक्सिमम वैल्यू कितनी है? वन। भाई साइन स्क्वायर एक्स जीरो से वन के बीच में होगा तो इसकी मैक्सिमम वैल्यू कितनी है? वन। मैक्सिमम वन है, मतलब जीरो से वन के बीच में थ्री में से थ्री घटा दिया, जीरो से वन के बीच में से थ्री घटाया तो ये चीज कैसी है, पॉजिटिव या नेगेटिव? बताओ कैसी है? नेगेटिव। तो मोड कैसे खुलेगा? माइनस साइन के साथ। तो माइनस साइन के साथ इसे खोलेंगे तो ये हमारे पास क्या होगा? Minus sine square x plus three.
ये कितना होगा? Minus sine square x plus three. इसी तरह कॉस स्क्वायर एक्स भी जीरो से वन के बीच में है, इसमें से फाइव घटाया तो ये भी कैसा है? नेगेटिव, तो minus cos square x plus five, तो five plus three eight minus sine square x plus cos square x, और sine square x plus cos square x कितना होता है जी? ये तो टेंथ क्लास में पढ़ा होगा बच्चों जरूर कि sine square x plus cos square x is equal to what? One. तो eight minus one answer will be seven for x belongs to R. तो एक्स बिलोंग्स टू आर के लिए इसका आंसर कितना है? सेवन। तो देखो ये है मोड ओपन करना कि मोड हम आखिर किस तरीके से ओपन करते हैं, ठीक है। अब देखो मोड के बाद मोड में एक दो बातें और बताता हूँ, ठीक है। मोड के बारे में एक दो बातें क्या बता सकता हूँ, जैसे root of x square, root of x square क्या होता है? What is the value of root of x square? तो रूट ऑफ एक्स स्क्वायर होता है mod x. Root of x square कितना होता है? Mod x. रूट की वैल्यू हमेशा पॉजिटिव आती है। जैसे ये बहुत सारे बच्चों को पता नहीं क्यों दुख होता है, क्या पढ़ाया जाता है उन्हें मुझे पता नहीं। What is root four? जैसे ही मैं पूछता हूँ ना रूट फोर, आज तक इतनी सारी क्लास पढ़ा चुका हूँ पिछले बारह साल में, रूट फोर का आंसर क्लास पहली बार में तो प्लस माइनस टू देती है, पता नहीं क्यों देती है, लेकिन पहली बार में इसका आंसर प्लस माइनस टू ही देती है। बच्चे, सारे बच्चे जितने भी होते हैं प्लस माइनस टू, इक्का दुक्का ही बच्चा होता है जो रूट फोर का आंसर सही देता है। तो what is the value of root four? अपने मन में सोचो क्या है रूट फोर की वैल्यू। क्या आपका भी जवाब प्लस माइनस टू आ रहा है? अगर आपका भी जवाब प्लस माइनस टू आ रहा है तो आप गलत हैं। क्यों? रूट फोर प्लस माइनस टू नहीं होता। रूट फोर की वैल्यू सिर्फ और सिर्फ टू होती है। The value of root four is only two. Root four की वैल्यू प्लस माइनस टू नहीं होती, रूट फोर की वैल्यू कितनी होती है? टू। अंडर रूट हमेशा पॉजिटिव आउटपुट ही देता है। अंडर रूट हमेशा पॉजिटिव। जैसे मान लो कोई ये पूछ रहा है रूट ऑफ माइनस थ्री का होल स्क्वायर, तो रूट ऑफ माइनस थ्री का होल स्क्वायर कितना होगा? माइनस थ्री का होल स्क्वायर इज नाइन। ऐसा नहीं कि रूट और स्क्वायर कटा माइनस थ्री आ गया, ना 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 ना, ये कांड मत कर देना। रूट ऑफ माइनस थ्री का square is nothing but mod of minus three, which is nothing but three. ये देखो रूट ऑफ एक्स स्क्वायर कितना होता है? Mod x. Root of x square कितना होता है? मॉड एक्स। की root of x square is what? Mod x. की रूट ऑफ एक्स स्क्वायर कितना होता है? मॉड एक्स होता है, ठीक है। तो ये वैल्यू हमें पता होनी चाहिए कि root of x square is what? Mod x. की रूट ऑफ एक्स स्क्वायर की वैल्यू कितनी होती है? मॉड एक्स। मतलब रूट का आउटपुट जब भी आएगा वो किससे खुलेगा? पॉजिटिव से खुलेगा। जैसे मान लो मैं आपसे ये पूछता हूं कि रूट ऑफ Nine plus pi square minus six pi, ठीक, बताओ इसकी वैल्यू कितनी है। अब root of nine plus pi square minus six pi, what should be the value of this? इसकी वैल्यू हमारे पास क्या होनी चाहिए? What should be the value of this? क्या वैल्यू लिखें इसकी? अब देखो nine plus pi square minus six pi, जैसे ही ये फॉर्मूला हमारे पास आया तो a square plus b square minus two a b. बहुतों के दिमाग के जो घोड़े हैं वो दौड़ के ये बताएंगे कि हमने इसे लिखा root of three minus pi का होल स्क्वायर और root of three minus pi बस थ्री माइनस पाई, कटा कट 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 खत्म। नहीं, ये कर दोगे तो गलत हो गया। Root of nine plus pi square minus six pi, root of three minus pi square is equal to mod three minus pi, is equal to what? Mod three minus pi. ये मॉड थ्री माइनस पाई के इक्वल है। अब थ्री माइनस पाई पॉजिटिव है या नेगेटिव है? पाई होता है थ्री पॉइंट वन फोर, पाई कितना होता है? थ्री पॉइंट वन फोर। थ्री में से थ्री पॉइंट वन फोर घटाएंगे तो नेगेटिव आएगा, तो मॉड कैसे खुलेगा? माइनस साइन के साथ कि minus of three minus pi, तो value of this will be pi minus three. तो भैया इसका जवाब पाई माइनस थ्री देना, इसका जवाब पाई माइनस थ्री देना, इसका जवाब पाई माइनस थ्री नहीं दिया तो बात गड़बड़ हो जाएगी, है ना। जैसे अगर मैं पूछता हूं एक और इसी तरह का, root of four minus two root three, यही होगा ना, हाँ, root of four minus two root three, कि भाई इसकी वैल्यू क्या होगी? Root of four minus two root three. अब root of four minus two root three जैसे ही हमारे पास आता है, हम इस फोर को ब्रेक करेंगे किसमें, आप अपने आप एक बार पहले ट्राई जरूर करना, तब इसका सोल्यूशन देखना। तो रूट ऑफ फोर को हम लिखेंगे one plus three minus two root three, तो ये हो गया वन माइनस रूट थ्री का होल स्क्वायर का under root, a square plus b square minus two a b, है ना, वन माइनस रूट थ्री का होल स्क्वायर का अंडर रूट। अब वन माइनस रूट थ्री के होल स्क्वायर का अंडर रूट क्या होगा? Mod of one minus root three. कोई गलती से रूट थ्री माइनस वन लिख ले तो उसका वैसे ही सही आ गया। भाई ऐसा नहीं है कि वन माइनस रूट थ्री का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। कोई ये कहेगा सर मैं तो ये लिख रहा हूँ रूट थ्री माइनस वन का होल स्क्वायर का अंडर रूट, तो कोई मेरे तो सर रूट थ्री माइनस वन वैसे ही आ गया। सही बात है, वो आपने पॉजिटिव का लिखा तो अपने आप आ गया, लेकिन अगर आप इस तरह से लिख रहे हो तो गड़बड़ हो जाएगी बात। सही बात। तो mod of one minus root three, mod of one minus root three को ये चीज पॉजिटिव है या नेगेटिव है? रूट थ्री कितना होता है? वन पॉइंट सेवन समथिंग, यस। तो वन में से वन पॉइंट सेवन में अगर घटाऊंगा तो पॉजिटिव आएगा नेगेटिव आएगा? नेगेटिव आएगा। तो मोड कैसे खुलेगा? माइनस साइन के साथ, तो minus one plus root three, answer will be root three minus one. कोई इस तरह से लिखता तो mod root three minus one लिखना चाहिए था, तो आंसर तब भी क्या आता? रूट थ्री माइनस वन। ये लिखो या ये लिखो, आंसर रूट थ्री माइनस वन ही आएगा।
तो मॉड की एक शानदार प्रॉपर्टी मैंने आपके साथ शेयर करी कि under root of x square is mod x. आगे से कोई भी पूछे ना कि रूट फोर कितना होता है तो आंसर टू देना, प्लस माइनस टू मत देना। आईआईटी की तैयारी करने वाले बच्चे हैं हम, है ना, तो रूट फोर का आंसर प्लस माइनस टू नहीं देते, रूट फोर का आंसर क्या देते हैं, प्लस टू। आर्ट साइड वालों का काम होता है यार प्लस माइनस टू बोलना, तो साइंस साइड वालों का काम थोड़ी होता है, जो साइंस MATHS लेते हैं उनका काम थोड़ी है ये। तो root four, value of root four is plus two. Yes, तो बच्चों ये हमारे पास मॉड की बेसिक डेफिनेशन और मॉड होता क्या है और मॉड खोलते कैसे हैं, ये लेक्चर में मैंने बस इतनी ही बात आपको समझाने की कोशिश की है। ठीक, मॉडुलस इक्वेशन, मॉडुलस इनइक्वलिटी, उसके लिए आप मेरे आगे के लेक्चर देखना। अगर आपको मोड समझ में आया है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, लाइक करो, कोई क्वेश्चन पूछना है तो उसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। Thank you very much.